हेलो फ्रेंड्स नमस्कार जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं हर बार की तरह इस बार भी एक रूचिकर विशय लेकर आया हूँ और इस बात को आपको पता भी है क्योंकि मैं हर वीडियो में कुछ ने कुछ नया आप लोग को बताने की पूसिस करता हूँ तो इसी करी में आ आप लोग जैसा कि जानते हैं कि आप लोग को रेंबो तो पता है रेंबो इंदर धनुस होता है इंदर धनुस कब होता है तो जब जस्ट वर्षा रूख जाती है और वर्षा रूखने के बाल सुर्ज प्रकास उपता है तो उस कारण से इंदर धनुस बनता है लेकिन क्या आप लोग कभी fire rainbow का नाम सुने है यानि fire rainbow यानि आरव का इंद्रधनुस ये इसका नाम सुने है तो आज हम लोग इसी topic पे दोस्तों चर्चा करने वाले हैं तो आए बिना देर किये हम लोग आज बात करेंगे fire rainbow के बारे में तो तरसल ये fire rainbow है क्या तो ये प्रकृतिक की एक दुरलव घटना है ये प्रकृतिक की दुरलव घटना है जो इंद्रधनुस की तरह नहीं है ये इंद्रधनुस नहीं है और नहीं या किसी प्रकार की कोई छाया है ये जो है एक प्रकृतिक की दुरलव घटना है जिसे पृतिव वो है क्या दोस्तो तो जब ये बनता कब है तो जब सुर्ज जो है अंठावन डिगरी यानि अंठावन डिगरी के एंगल पे प्रतिवी से अंठावन डिगरी के एंगल पे जब सुर्ज होता है तब इस की किर्णे बादलों पर परती है और यह जो बादल होते हैं इन में fire rainbow का नाम देते हैं चुकि यह जो घटना है यह जल्दी होती नहीं है कई भी घटित जल्दी नहीं होता है लेकिन यह जब भे घटित होता है तो इस घटना का जो यह प्रभाव है यह कुछ घंटों तक आस्मान में दिखाई देता है और आसानी से जब सुर्ज अंठावन डिगडी के कोन पर होता है तो जो बादल है उसके प्रकासे परती है जिसका वो इंद धन उसकी सनचना बना लेता है जिससे हम लोग fire rainbow का नाम देते हैं तो दोस्तों यह था इसका टोपिक जो मैंने आप लोग को बता है कि fire rainbow क्या है कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आएगा यह दि वीडियो पसंद आए तो इससे अधिक अधिक सेर कीजिए मेरे चैनल को सब्सकाइब कीजिए लाइक कीजिए फिर मिलेंगे नए वीडियो में नए विचारों के साथ नवसकार लाइक कीजिए वीडियो पसंद आएगा